C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक छः सफ़हा नंबर पैंतीस। खेल का मैदान। आहा, आज छुट्टी का दिन है। दिन भर खेलो, कूदो, खाओ, पियो, कोई कुछ नहीं कहता। बस शाम को कुछ होमवर्क करना है।
अमान ने अपने भाई अकरम से कहा। अकरम।
हाँ भाई, आज बहुत मज़ा आएगा। हम अपने दोस्तों के साथ मैदान में जाकर खेलेंगे।
अमान और अकरम ने जल्दी से नाश्ता किया और अपने दोस्तों को लेने उनके घर चले गए। कुछ देर बाद सभी खेल के मैदान में जमा हो गए। यूँ तो वो सब फुटबॉल और क्रिकेट भी खेलते थे, लेकिन आज उन्होंने सिर्फ़ गेंद से खेलने का फैसला किया। खेल के उसूल अकरम ने बताते हुए कहा,
इस गेंद को पहले एक लड़का हाथ में लेगा और फिर हम सबको गेंद से मारेगा। जिसके भी गेंद लग जाएगी, उसे बारी देनी पड़ेगी।
ये कहकर उसने गेंद अजमल की तरफ़ उछाल दी। सफ़े के नीचे की जानिब एक तस्वीर दी गई है, जिसमें अमान और अकरम अपने दोस्तों के साथ गेंद से खेल रहे हैं।
सफ़हा नंबर छत्तीस।
अब सब लड़के खेल के मैदान में फैल गए। अजमल ने गेंद से खिलाड़ियों की तरफ़ निशाना लगाया, मगर गेंद किसी के नहीं लगी। अजमल ने दौड़कर गेंद उठा ली और फिर फेंकी। इस बार गेंद अकरम की टांग पर लगी, मगर अकरम ने कहा,
नहीं लगी नहीं लगी।
इस सफ़े के निचले हिस्से में अकरम और अजमल खड़े हैं और उनके साथ और दोस्त भी खड़े हैं और साथ में खेल के मास्टर साहब भी हैं।
सफ़हा नंबर सैंतीस।
अजमल, राहुल और पीटर ने कहा,
लगी है भाई, लगी है।
लेकिन अकरम नहीं माना। अजमल को दोबारा बारी देनी पड़ गई। इत्तेफाक से उस दिन खेल के मैदान में खेल के मास्टर साहब भी मौजूद थे। वो दूर से बच्चों का ये खेल देखकर खुश हो रहे थे। जब खेल खत्म हो गया और बच्चे अपने-अपने घरों को जाने लगे तो मास्टर साहब ने सबको रोक लिया और उनसे कहा,
बच्चों, याद रखो, खेल को ईमानदारी से खेलना चाहिए। खेल को खेल के जज्बे से खेलना चाहिए। हार और जीत को खुशी से कबूल करना चाहिए। खेल हमें डिसिप्लिन में रहना सिखाते हैं।
मास्टर साहब ने ये बातें किसी का नाम लेकर नहीं कही थीं, लेकिन अकरम को बहुत शर्म आई।
इस सफ़े पर दो तस्वीर दी गई हैं। एक तस्वीर में एक बच्चा किताब पढ़ रहा है और दूसरी तस्वीर में एक माँ अपने बच्चे को नाश्ता दे रही है।
सफ़ा नंबर अड़तीस, मश्क, पढ़िए और समझिए।
मज़ा,
खुशी,
इत्तेफाक,
अचानक,
उसूल,
कायदे,
कबूल करना।
मान लेना, सोचिए और बताइए।
मश्क के बाईं जानिब दो तस्वीर दी गई हैं। एक तस्वीर में बच्चे सीसॉ खेल रहे हैं और दूसरी तस्वीर में एक लड़की पतंग उड़ा रही है।
सोचिए और बताइए। एक, अमान ने अपने भाई अकरम से क्या कहा?
दो, छुट्टी के दिन दोस्तों ने क्या खेलने का फैसला किया?
तीन, अकरम ने खेल के क्या उसूल बताए?
चार, अजमल को दोबारा बारी क्यों देनी पड़ी?
पाँच, मास्टर साहब ने बच्चों को क्या समझाया?
असातिज़ा के लिए हिदायात। बच्चों से उनके पसंदीदा खेल पर गुफ्तगू करें। बच्चों से उनके इलाके में खेले जाने वाले खेलों के बारे में बातचीत करें।
सफ़ा नंबर उनतालीस। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। गेंद, दोस्तों, फैसला, जल्दी, खुश।
एक, हम अपने खाली जगह के साथ मैदान में जाकर खेलेंगे।
दो, अमान और अकरम ने खाली जगह से नाश्ता किया।
तीन, आज उन्होंने सिर्फ़ गेंद से खेलने का खाली जगह किया।
चार, ये कहकर उसने खाली जगह अजमल की तरफ़ उछाल दी।
पाँच, मास्टर साहब बच्चों का ये खेल देखकर खाली जगह हो रहे थे।
जिस तरह खेल से खेलों बना है, इसी तरह दिए गए लफ्जों को बदलकर लिखिए।
एक, बच्चा बराबर खाली जगह।
दो, तरीका बराबर खाली जगह।
तीन, मैदान बराबर खाली जगह।
चार, गेंद बराबर खाली जगह।
पाँच, दोस्त बराबर खाली जगह।
सफ़ा नंबर चालीस। गेंद की तस्वीर बनाकर उसमें रंग भरिए। यहाँ पर नीचे खाली जगह दी गई है, जहाँ पर आपको गेंद की तस्वीर बनाकर उसमें रंग भरना है। सबा की गेंद को गोल तक पहुंचाइए।
सफ़े के इस हिस्से में एक तस्वीर दी गई है जिसमें एक भूल भुलैया का रास्ता दिया गया है।
एक तरफ सबा गेंद से खेल रही है और दूसरी तरफ गोल है। सबा को इस गेंद को गोल तक पहुंचाना है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.